Welcome back to my channel PADHAI POINT. तो आज हम आए हैं वापस से एक नए चैप्टर के साथ जिसका नाम है Concept of Ideology. ये एक टोटल नया चैप्टर है जिसको आज हम पढ़ने और समझने जा रहे हैं। तो आज हम बात करेंगे Concept of Ideology. बेसिकली हम जानेंगे विचारधाराओं के बारे में, जो बहुत सारे भिन्न भिन्न तरीके के आइडियाज़ होते हैं। तो मैंने इससे पहले जो चैप्टर है nature and significance of political theory वो पूरा कंप्लीट कर दिया है, और अगर आपको वो देखना हो तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में उन सब का लिंक मिल जाएगा, आप क्लिक करके वो सारे वीडियोस को देख सकते हैं। And today we are gonna start concept of ideology. और ये आप देख लीजिए, ये मैं आपको पूरा समझाने जा रहा हूँ, आपको ब्रीफ मैं आपको पूरा कर दे रहा हूँ ताकि आप समझ जाए कि Concept of Ideology ये जो दूसरा चैप्टर है ये है क्या, किस बारे में है ये पूरा। तो आप ये खुद से पढ़ लेना, मैं आपको नोट सेक्शन में अपने ले जाता हूँ ताकि आप और बेहतर से समझ पाएँ कि मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो without a further ado let's start the video. तो Concept of Ideology मतलब आज हम विचारधारा के बारे में जानेंगे। तो in the realm of political theory, यानी राजनीति सिद्धांत के क्षेत्र में ये जो टर्म Ideology है ये दो कॉन्टेक्स्ट में अप्लाइड होती है, यानी दो संदर्भ में अप्लाइड होती है। पहला है जो एक सेट ऑफ आइडियाज़ जो किसी भी ग्रुप, पार्टी या नेशन के द्वारा एक्सेप्ट कर ली जाती है बिना किसी Examination के। जैसे एग्जाम्पल, आपकी फैमिली इलेक्शन के टाइम एक पर्टिकुलर पार्टी को ही सपोर्ट करती है और बेसिकली आप भी उसी आइडिया को फॉलो अप करते हैं क्योंकि आपकी फैमिली करती है। इसके पीछे आपने कभी ये एग्जामिन करने की कोशिश नहीं की, जस्ट because आपके पेरेंट्स कर रहे हैं तो आप पे भी वो कहीं ना कहीं अफेक्ट होती है and you are also like कि हाँ यही पार्टी सही होगी, but you are never examining it. दूसरा देखते हैं, दूसरा है विज्ञान यानी साइंस, जो योजना बनाता है और उसे परखता है कि कैसे वो सारे योजना अलग-अलग तरीके से फॉर्म हो रहे हैं। इसमें हम ये देखते हैं कि सच्चाई कितना टेढ़ा है और कैसे हम उस टेढ़ेपन को पार करें ताकि हम ट्रूथ को और अच्छे से डिस्कवर कर पाएँ और ट्रू नॉलेज को जान पाएँ। अब इसका मैं आपको बेटर एग्जाम्पल देता हूँ ताकि आपको ये सारा ही समझ आ जाए जो मैंने अभी आपको बोला। तो एग्जाम्पल आप लीजिए, ले लीजिए कि हमें पता है पॉलिटिक्स में घपला और स्कैम होता है, ये हम सभी को पता है, पर हम उसके उस टेढ़ेपन वाले ये जो सच्चाई है जो हम जानते हैं कि वहाँ स्कैम होता है उसको हम साइड में रख देते हैं और ये भी देखते हैं कि पॉलिटिक्स हमें हमारे कंट्री को फ़ायदा भी करता है। अल्टीमेटली आप देखेंगे डिप्लोमेटिक वे में वो डिफेंस में काम करता है, हमारे एजुकेशन सेक्टर में भी हेल्प करते हैं गवर्नमेंट। अगर गवर्नमेंट में स्कैम और ये है तो इसमें हम ये भी पॉजिटिव साइड देख सकते हैं कि वो हमारी मदद भी करता है हम नॉर्मल ह्यूमन बीइंग की। जैसे अभी स्टेट में पेट्रोल का प्राइस कम करने को बोल रहे हैं, तो दैट इज़ नथिंग बट वो हमारी हेल्प तो कर रहे हैं। तो इसका एक पॉजिटिव साइड, हम लोग इसका एक नेगेटिव साइड साइड में रख के हम उसके पॉजिटिव साइड पे ऐसे फोकस करते हैं। तो नेक्स्ट है ideology as a set of ideas, कि एक दूसरा टॉपिक आ गया। तो पहले समझ लेते हैं, यानी विचारधारा समूह है विचार का। Ideology as a set of ideas, that is nothing but ideas से ही Ideology आई है, सिंपल सी बात है, आइडियाज से ही Ideology आएगी। चलिए पहले Ideology का कॉन्टेक्स्ट जान लेते हैं, मतलब संदर्भ, मतलब ये कहना क्या चाहते हैं, डेफिनेशन समझ लेते हैं। तो Ideology मतलब होता है, ideology means a set of those ideas which are accepted to be true by a particular group without further examination. जैसे कि मैंने अभी आपको हिंदी में बोला था कि वो एक ऐसा सेट ऑफ आइडियाज़ है जहां हम उसको बस फॉलो करते हैं, ये नहीं जाने हुए कि हम उसे बस क्यों फॉलो कर रहे हैं, हम बस फॉलो कर रहे हैं। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि आपकी फैमिली एक पर्टिकुलर पार्टी को सपोर्ट कर रही है और आप भी एंड अप उसको सपोर्ट करते हुए कर जाते हो, पर आपने कभी उसके जानने का कोशिश नहीं किया। तो ये इसका मतलब है। तो ये सारे विचार लागू होते हैं in order to justify their ideas to social, economic और पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन पे। मतलब ये जितने भी Ideology हैं ये इन सभी पे अपना Ideology लागू करते हैं, ये अपने आइडियाज़ को सच ठहराते हैं और दूसरे के Ideology पे सवाल उठाते हैं। एग्जाम्पल ले लीजिए कैपिटलिस्ट और कम्युनिस्ट, जहां कैपिटलिस्ट एक्सपैंड और विस्तारवाद का सहयोग करता है, वहीं कम्युनिस्ट सामाजिक और समाज के बारे में ज़्यादा केयर करता है। जहां कम्युनिस्ट बोलेगा कि ये कैपिटलिस्ट सारे स्टेट को क्या कहते हैं अपने अंदर कैप्चर कर रहे हैं, होल्ड कर रहे हैं, अमीर बनते जा रहे हैं, वहीं गरीब और गरीब होते जा रहे हैं। तो वहीं कैपिटलिस्ट कम्युनिस्ट को बोलेगा कि ये लोग डेवलपमेंट को हिंडर कर रहे हैं, ये रोक के रख रहे हैं, ये ना डेवलपमेंट अपना कर रहे हैं ना किसी और का। तो दोनों में एक Ideology का कॉन्फ्लिक्ट रहेगा। तो असली मायने में देखें तो Ideology is nothing but यकीन का मैटर है या matter of faith. Faith is nothing but यकीन। Ideology एक हमारा यकीन ही तो होता है। अगर आप हिंदुज़म, इस्लामिज़म, क्रिश्चियनिज्म, सिखिज्म फॉलो कर रहे हैं, दैट इज़ नथिंग बट वो आपका फेथ है, एक Ideology है जिसको आप फॉलो कर रहे हैं। इसके पीछे कोई भी साइंटिफिक बेसिस नहीं है। अब आप, आप जो भी अपना रिलीजन फॉलो कर रहे हैं वो कोई साइंटिफिक बेसिस पे थोड़ा ना कर रहे हैं कि ये कार्बन उसमें है कि ऑक्सीजन, देर इज़ नथिंग, ये इररिलेवेंट बात है। वो बस आपका एक Ideology है जो कि साइंस से परे है। तो जो व्यक्ति किसी Ideology को फॉलो करता है उसका ये मानना है कि उसके Ideology को फॉलो करने के लिए कोई प्रमाण देने की उसको कोई ज़रूरत नहीं है। मतलब कि आपको कोई भी Ideology फॉलो करने के लिए आपको किसी को ये नहीं बताना पड़ेगा कि मैं उसे क्यों फॉलो कर रहा हूँ।
तो basically it's their own free will, वो उनका अपना आ, मानना है। ऐसे ही डिफरेंट ग्रुप में डिफरेंट Ideology को फॉलो करते हैं, डिफरेंट ग्रुप डिफरेंट Ideology को फॉलो करते हैं, और उन सभी के Ideology के डिफरेंसेस अनिवार्य हैं, यानी दे आर इनएविटेबल, मतलब सब में डिफरेंसेस हैं ही सारे Ideology में। तो हेंस हमें ये पता लगता है कि Ideology है, जो Ideology होता है, जो विचारधाराएं होती हैं, वो लव हेट रिलेशनशिप को पैदा करता है। कुछ एग्जाम्पल आइडियोलॉजीज के ही आ, मतलब मैं अभी आपको दे देता हूँ कुछ आइडियोलॉजीज के एग्जाम्पल। वो हो गया liberalism, capitalism, socialism, Marxism, communism, anarchism, fascism, imperialism, etcetera etcetera. इन सभी के बारे में आगे चैप्टर में भी पढ़ेंगे, इन सारे आइडियोलॉजीज के बारे में। तो अभी एक छोटे ब्रैकेट में लिखा है साइंटिफिक टेम्पर, तो ये क्या है इसके बारे में समझते हैं। तो scientific temper is nothing but वैज्ञानिक प्रकृति। साइंटिफिक टेम्पर का हिंदी में मतलब हो गया वैज्ञानिक प्रकृति। साइंटिफिक टेम्पर का झुकाव रहता है साइंटिफिक मेथड पर, मतलब वो उस पर ज़्यादा रिलाई करता है, जो डिस्कवर करता है ट्रूथ और उसका रीज़न देता है। और ये कोई भी कंक्लूजन किसी चीज़ को साबित करने के बाद ही कुछ कहता है, ये नहीं कि बिना कुछ प्रूव किए ही ये कुछ भी बोले जा रहा है। ये पूरी तरह से सुपरस्टिशियस बिलीफ, घोस्ट को नहीं मानता है। मतलब मान लीजिए ये अंधविश्वास, भूत प्रेत, इन सब पे इसका कोई विश्वास नहीं होता है साइंटिफिक टेम्पर का। ये बस ओनली जो रीज़न होते हैं, जो लॉजिकल रीजनिंग होती है, साइंटिफिक टेम्पर उस पर रिलाई करता है। इसके लिए साइंटिफिक टेम्पर के लिए जो ओनली चीज़ मैटर करती है वो होता है फैक्ट। तो ये तो मैंने कवर कर दिया। ये देखिए पूरा का पूरा Concept of Ideology को मैंने आपको ब्रीफ में समझा दिया साइंटिफिक टेम्पर तक, यहाँ तक। ये मैंने चैप्टर का स्टार्ट कर दिया ताकि आपको अब समझ आ जाए कि आ, ये है क्या, किस बारे में, विचारधाराओं के बारे में है। और नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे ideology, politics and political theory, मतलब विचारधारा, राजनीति और राजनीति सिद्धांत के बारे में हम अगले क्लास में पढ़ेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ थम्स अप दे दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा वीडियो, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि उनके लिए भी उनको मदद हो, हो जाए। और अ, मैंने इंग्लिश की भी सीरीज स्टार्ट की थी, अगर आपको वो भी देखना है तो आप वो भी देख सकते हैं। और इससे पहले का चैप्टर पढ़ना है तो उसका भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो I would suggest you that please comment me, ताकि अ, मैं आपके उस क्वेरी को सॉल्व कर पाऊँ। And do follow me on my social media, मेरे सारे हैंडल्स पे, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, जिससे मतलब आप अपडेट रह पाएँ अपने आप को। And till then will meet in next video. Thank you for watching my video.